एक स्टोरी परमेश्वर ने बताया अपव्यय पुत्रों के बारे में, प्रोडिगल सन के बारे में। उसमें आप लोग क्या समझने पाता है? जब बेटा अपना बाप का धन को पूरा बर्बाद कर दिया, सुअर का खाना खाना पड़ा, कपड़ा गंदा हो गया, जूता भी नहीं है, वो चल चल के जब अपना पिता का घर वापस आ रहा था, लिखा है कि पिता दौड़ के गया उनके पास। पिता दौड़ के किस लिए गया था? हम तो बहुत साल से ये स्टोरी पढ़ पढ़ के आ रहा और हम हमेशा सोचा कि परमेश्वर उसका प्रेम दिखाने के लिए उसका गला मिला और इतना ही है। लेकिन आज हम जब पुलपिट में यह वचन दे रहा था, परमेश्वर हमको एक नया रेवलेशन दिया। और वो रेवलेशन क्या है? नौकर लोग घर में इसका हालत देखने का आगे पिता दौड़ के जाके उसको ढाक दिया।
Hallelujah.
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 हम कुछ बता रहे हैं, आंख में आंसू आ रहा है जब सोचता है परमेश्वर हम लोग को कैसा ढाक के रखता है। नौकर लोग घर में बेटा का नंगापन नहीं देखना है, उसका गंदगी नहीं देखना, उसका पाप नहीं देखना। बाप जाके उसको लिपट गया, उसका गला मिला है, उसको छुपा रहा है। नौकर लोग हमारा बेटा का नंगापन नहीं देखना, उसका गंदगी नहीं देखना।
Jesus.
पिता ने हम लोग से इतना प्रेम करता है, प्रभु हम लोग से इतना प्रेम करता है, हम लोग को बेइज्जती करने के लिए नहीं देता है, हम लोग को शर्मिंदा होने के लिए नहीं देता है, वो हम लोग का लंगापन, नंगापन को ढाक देता है। डैडी ने दौड़ के गया और अपना बेटा को लिपट गया और उसका, उसका जो गंदापन को ढाक दिया था। सुअर का अड्डा से आ रहा है, सुअर को चरवाह से आ रहा है, गंदा जगह से आ रहा है, लेकिन बाप इतना प्रेम है कि उसको ढाक दिया।
Thank you, Jesus.
और उसको ढाकने के समय में नौकर लोग को बोलता कपड़ा लेके आओ, उंगटी लेके आओ, पगड़ी लेके आओ। वो घर में जाने का आगे दूसरा नौकर लोग देखने का आगे इसको हम इधर ही सजा के लेके जाएगा।
Hallelujah.
जब आप प्रभु के पास आएगा, यही काम परमेश्वर करता है, यही काम यीशु करता है। आप अपना पाप का हालत में जब उसका पास आता है, वो आपको संग संग धो देता है, आपको साफ करता है। आपका नंगापन कोई नहीं देखना है, आपको शर्मिंदा होने के लिए नहीं दे रहा है, वो आपसे प्रेम करता है, वो आपका डैडी है।
Thank you, Jesus.
इसीलिए वो क्या पहला से ला के इधर ही पहनाओ, वो बाहर में, वो रोड को ऊपर में, वो दूर जगह में डैडी उसको सजाया और राजकुमार का जैसा, बेटा का जैसा उसको फिर घर वापस लेके गया।
Thank you, Lord.
Hallelujah.
Hallelujah.
यीशु यही प्रेम के बारे में प्रोडिगल सन का स्टोरी में हम लोग को समझा रहा था। इतना साल हम नहीं समझा, आज पवित्र आत्मा जब हमको समझाया, हमको Hallelujah.
Hallelujah.
Thank you Jesus. बोलना मुश्किल होता है, तकलीफ लगता है। ये होता है यीशु का प्रेम। यीशु का प्रेम जगत का प्रेम का जैसा नहीं है, मामूली प्रेम नहीं है। इसका प्रेम बहुत गंभीर प्रेम है। आप समझना चाहिए यीशु आपको कितना प्रेम करता है। ये कहानी द्वारा यीशु समझा रहा था हम आपसे कितना प्रेम करता है। आपको सिर्फ माफी नहीं देता है, आपको फिर सम्मान भी देता है, आपको फिर से उठाता है। हालेलुया।
Hallelujah.